नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है, लेकिन उससे पहले disclaimer, video education learning purpose के लिए मेरी तरफ से कोई बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। कुछ भी खरीदने बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की मदद ले लीजिएगा, क्योंकि आपको होने वाले प्रॉफिट लॉस के लिए मैं, मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं है। अ, दोस्तों, आज का जो डाटा है इतनी स्ट्रेंथ नहीं नज़र आ रही जैसे कल के डाटा में थी। आप देखिए, रिटेलर मिक्स व्यू लेके गया, F I I mix view लेके गया, प्रॉस मिक्स व्यू लेके गया, D I I mix view लेके गया। मतलब चारों के चारों प्लेयर्स जो हैं कंफ्यूज हैं। कंफ्यूज सिर्फ इसलिए हैं कि करना क्या है। आज रिटेलर ने कोई लंबी उथल पुथल नहीं की, चाहे कॉल और पुट दोनों में देख लो, सिर्फ अपनी पोजीशंस बचाते हुए नजर आए। वहीं एफ आई आई अपनी कुछ कॉल्स में प्रॉफिट बुक करते नजर आए और कुछ कॉल कैरी फॉरवर्ड की और कुछ पुट भी जो है एडिशन ऐड नहीं की। अब इस सारी चीज़ के बीच में रिटेलर आज 21,647 कंट्रैक्ट जो है लॉन्ग साइड पे है। इंडेक्स फ्यूचर में 60,270 कंट्रैक्ट डी I I ने बेचे हैं, शॉर्ट ऐड किए हैं इसने फ्रेश। और एफ आई आई ने भी कुछ लॉन्ग कुछ शॉर्ट ऐड किए हैं। अब इसके पास 51,000 कंट्रैक्ट हैं और प्रॉस 12,382 कंट्रैक्ट ये भी शॉर्ट साइड पे है। और ऐसा लग रहा है कि जो ईयर एंड रैली थी जिसमें मैक्सिमम फंड हाउसेज ने अपने एन ए वीज़ मैनेज करने हैं, वो काफ़ी हद तक अभी तक सक्सेसफुल रहे हैं। हालांकि अठारह छः सौ पे तो एन ए वी नहीं हुई उनकी, लेकिन सत्रह तीन सौ चार सौ के लेवल पे जो है वो मैनेज करने में कामयाब रहेंगे। और जो गिरावट है वो जैसे ही एक्सपायरी ख़त्म होती है शायद एक अच्छी गिरावट हमें देखने को मिले। रिटेलर 80,945 कंट्रैक्ट अब इनके पास रह गए हैं। क्लियर कट इन्होंने आज कुछ कॉल जो है खरीदी हैं। डी I I के नंबर में चेंज नहीं है। F I I two lakh nine thousand contract जरूर है, नंबर इनका थोड़ा सा बड़ा है। One lakh twenty nine thousand contract price जो है वो राइट करके गया, मतलब थोड़ी सी कॉल इन्होंने ले ली तो और बाकी इन्होंने ले ली। पुट साइड में two lakh thirty four thousand contract retailer ने राइट किए हैं, बेचे हुए हैं। एक लाख बावन हज़ार कंट्रैक्ट प्रॉस ने भी बेचे हैं। और ये दोनों हैं किसके पास है? डी I I और एफ आई आई के पास। डी I I तीन लाख सात हज़ार कंट्रैक्ट हैं, सॉरी एफ आई आई तीन लाख सात हज़ार कंट्रैक्ट हैं, D I I seventy nine thousand five sixty four contract put में है इनके पास। और स्टॉक फ्यूचर में एफ आई आई ने आज और नंबर बढ़ाया, अब इनके पास one lakh ninety two thousand contract हो गए हैं। One lakh seventy three thousand contract pros के पास हैं और retailer twelve lakh seventy two thousand sixty contract इनके पास हैं। Sixteen lakh thirty eight thousand contract D I ने बेचे हैं। यहाँ पे ज़रूर जो है F I I bullish view, view ले रहे हैं स्टॉक फ्यूचर में। उम्मीद है कि इसमें से कुछ कंट्रैक्ट वो होंगे जो बजट पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़े इंपॉर्टेंट होंगे, या आईटी हो सकता है, फार्मा हो सकता है और कुछ बैंकिंग काउंटर हो सकते हैं। दोस्तों ये जो शीट आप डेली देखते हो, ये मेरे ट्विटर हैंडल है marketswithsb, वहाँ पे भी देख सकते हो। और टेलीग्राम चैनल अगर marketswithsb पे आप प्रेजेंट नहीं हो तो आपको ज्वाइन करना चाहिए, क्योंकि जो भी इंपॉर्टेंट व्यू मार्केट हाउस के दौरान है मैं यहाँ पे देता हूँ। अब चलते हैं बाकी पैरामीटर्स की ओर। यूएस मार्केट फ्यूचर हल्के से पॉजिटिव हैं। हमारी एस जी एक्स निफ्टी हालांकि ये जनवरी की है, पॉजिटिव ही दिखा रही है दस पंद्रह पॉइंट। एक हंड्रेड पॉइंट का गैप अप अगर मिल जाए कल तो अच्छा हो, लेकिन मिलेगा नहीं ऐसा ज़रूर मुझे लग रहा है। बाकी ऑपरेटर के हाथ में है वो क्या करते हैं। कल एक व्यू शेयर किया था कि पॉजिटिव आज ओपनिंग होगी, पॉजिटिव मिली, लेकिन आज के डाटा को देख के उतना बुलिश व्यू मेरा नहीं बन रहा। हालांकि अब 300 पॉइंट अगर डो ऊपर हो जाए और एस एंड पी भी अगर 30-40 पॉइंट ऊपर हो जाए, नासदा का अगर डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट ऊपर हो जाए तो पिक्चर बदल सकती है। हालांकि अभी पिक्चर इतनी पॉजिटिव नहीं है। वहीं एस एंड पी इस पे नज़र रखना, ये अपने ऑल टाइम हाई के ऊपर चल रही है, 4800 के ऊपर चल रही है, बुलिश है अभी। और ऐसा लग रहा है कि अगले कुछ दिनों में यूएस मार्केट में भी तो है थोड़ी सी नरमी आनी चाहिए, जिसका असर आपको वर्ल्ड मार्केट पे भी देखने को मिल सकता है, इंक्लूडिंग our markets. FII ने 207 करोड़ की बाइंग की है, डीआईआई ने 567 करोड़ की बाइंग की है, दोनों बायर हैं इसीलिए। लेकिन ये बाइंग की क्वांटिटी लेवल वो नहीं है, एक लाख करोड़ की सेलिंग के ऑलमोस्ट बाद में 200 करोड़ की बाइंग कोई बड़ा लंबा जो है वो पॉजिटिव सिग्नल एटलीस्ट मुझे नहीं दे रही, जो चाहिए था वो नहीं है। अब निफ्टी की ऑप्शन चेन क्या कहती है, सत्रह दो सौ तैंतीस पे क्लोजिंग हुई है। एक न्यूज़ आई दिल्ली को लेके, एक डिप आया, डे लो के आसपास मार्केट आई और मैंने टेलीग्राम चैनल पे बोला भी था आ, लेकिन कि जो भी डिप आएगा जो आना चाहिए था वो हम बाय करके चलेंगे, वो आया। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो कॉल साइड में टोटल प्रॉफिट बुकिंग है और आपको पता है कि कल कॉल कौन लेके गया था। और पुट साइड में फर्दर जो है ज़रूर एडिशन है, सत्रह दो सौ सेवेंटी थ्री थाउजेंड कंट्रैक्ट यहाँ पे ऐड हुए हैं, एक लाख ओपन, एक लाख तीन हज़ार छः सौ इक्कीस कंट्रैक्ट यहाँ पे हैं जो पचास लाख शेयर बनते हैं। सत्रह एक सौ पे भी एक लाख चार हज़ार हैं और आप भर भर के, और इवन सत्रह तीन सौ पे भी कुछ पुट जो हैं आज ऐड हुई हैं बीस एक हज़ार कंट्रैक्ट। लेकिन कल पुट का दिन रहना चाहिए ऐसा लग रहा है अभी डाटा को देख के। अगर मॉर्निंग में कुछ रिटेलर अपनी दया दिखा दें तो कल पुट वालों को कमाई हो सकती है, अदरवाइज़ ऐसा लग रहा कि जो व्यू लाइव मार्केट में बन रहा था कि कुछ गैप अप ऐसा मिल जाए जिससे मार्केट ऊपर भाग जाए, वो अभी के लिए मैं अपना होल्ड कर रहा हूँ। सौ पॉइंट का गैप अप है जो पिक्चर चेंज कर सकता है, बट सौ पॉइंट का गैप अप मिलेगा ये मुझे जो है अभी शंका है। और अगर छोटा सा कोई गैप अप मिल गया तो दिन भर जो आप देखोगे रेंज बाउंड रहेगी और फिर कॉल और पुट के प्रीमियम ही ख़राब किए जाएंगे। दोनों तरफ से राइटर्स जो है सप्लाई करने की कोशिश करेंगे। नटशेल में जो कल का दिन है वो राइटर्स का दिन भी रह सकता है। अब आगे फर्दर व्यू पॉइंट बनाए। एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट मेरे वह दोस्त जो UPSTOX, ANGEL BROKING, five PAISA या एस ए एस ऑनलाइन किसी भी डिस्काउंट ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, लिंक को क्लिक करके आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। हो सके तो एक बार के लिए डिटेल्स भी मेरे साथ जरूर शेयर कर लेना। नीचे सत्रह दो सौ फर्स्ट सपोर्ट है, फॉलोड बाय सत्रह एक सौ, सत्रह एक सौ सॉलिड सपोर्ट है, इवन सत्रह दो सौ भी अपने आप में सपोर्ट है। तो सत्रह एक सौ अस्सी अगर ये नीचे की तरफ टूटता है तो मार्केट कहीं ना कहीं सत्रह हज़ार एक सौ चालीस और सत्रह हज़ार एक सौ की तरफ जाने की कोशिश करेगी। अगर इस तरफ जाती है तो एक बार के लिए सत्रह हज़ार एक सौ, एक सौ बीस के आसपास हम कॉल बाय कर सकते हैं। सत्रह हज़ार जो है वो अपने आप में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, स्ट्रॉन्ग जिसको कहते हैं। और अगर ये टूटी तो फिर मार्केट सोलह सात सौ पे जाके एक्सपायरी काटेगी, क्योंकि फिर प्रेशर बहुत बढ़िया आएगा। लेकिन अभी सत्रह सात सौ और सत्रह सात सौ, सत्रह एक सौ, सत्रह दो सौ अपने आप में सपोर्ट है। मेरे को लग रहा है कि अभी फ़िलहाल जो रेंज है वो कल की सत्रह एक सौ, एक सौ पचास से लेके सत्रह तीन सौ, तीन सौ पचास कुछ ये रेंज रह सकती है। गैप अप मिल जाए अगर सौ पॉइंट का तो पिक्चर चेंज हो सकती है, क्योंकि फिर सत्रह दो सौ और तीन सौ ये तकरीबन एक लाख और एक लाख, दो लाख, दो लाख का मतलब एक करोड़ शेयर शार्ट हो जाएंगे। एक करोड़ शेयर शार्ट हो गए तो वो सत्रह तीन सौ पचास एडिशनल पचास पॉइंट साठ पॉइंट की जो है वो शार्ट कवरिंग ट्रिगर करेंगे। और सत्रह पाँच सौ पे यहाँ पे भी कुछ आज एक्शन हुआ है, जहाँ देखो आप काल उठी है, पचहत्तर पैसे ग्रीन में है, जैसे ये ग्रीन में है, थोड़ी सी ये ग्रीन में है, तो यहाँ पे इसका मतलब कॉल्स में आज एक्शन था। अब ये कल एक्शन बरकरार रहता है, उसके लिए फिर मैं रिपीट करता हूँ, हंड्रेड पॉइंट का गैप अप बरकरार का करेगा। अगर फ्लैट ओपनिंग हुई तो फिर आप देखोगे कभी नीचे आएगी, कभी दो सौ के नीचे आएगी, कभी दो सौ के ऊपर जाएगी और एक टाइट रेंज में घूमेगी। फिर उसके बाद ढाई बजे जैसे पोजीशंस बनेगी फिर ढाई बजे जो है एक्शन होगा, और एक्शन ज़रूर जो मुझे लग रहा है फिर ऊपर वाली तरफ ही होगा। तो सत्रह हज़ार एक सौ नीचे की तरफ, सत्रह तीन सौ, तीन सौ पचास ऊपर की तरफ, ये रेंज रह सकती है। और गैप अप हो गया तो फिर अगर सौ एक पॉइंट का गैप अप मिल गया फिर वेट करेंगे, फिर और क्या करेंगे।
सौ पॉइंट के गैप अप में कॉल खरीदने की मेरी हिम्मत नहीं है। जैसे आज भी अगर ऊपर ओपन हुई है तो सारा दिन जो है मार्केट में कॉल सी पुट सप्लाई होती रही और पुट जो है थोड़ी बहुत हमारे रिटेलर लेके गए हैं और कॉल भी लेके गए हैं इनफैक्ट। लेकिन यहाँ पे कॉल नहीं ली इन्होंने, इन्होंने कहाँ कॉल लिया वो आइडेंटिफाई करते हैं। मुझे वो लेवल लगा वो यहाँ पे लिया banknifty, और यही मैंने अपडेट भी किया था कि निफ्टी का थोड़ा सा ठीक है, banknifty नहीं। ये सारी दोस्तों प्रॉफिट बुकिंग हो गई है। ये हल्की हल्की कॉल पुट में भी प्रॉफिट बुकिंग हुई है, जहाँ जहाँ देखोगे आप सौदे कट गए हैं। नीचे की तरफ लेवल ओपन है चौंतीस सात सौ, चौंतीस पाँच सौ ये नीचे की तरफ, और पैंतीस पाँच सौ ऊपर की तरफ, और पैंतीस दो सौ ये भी रेजिस्टेंस है, पैंतीस तीन सौ रेजिस्टेंस। ये डेंटी ये कॉल्स लिए हैं जो रिटेलर ने लिए हैं। ये जो थोड़ी बहुत कॉल आप देख रहे हो रिटेलर भी लेके गया, वो ये कॉल है। तो क्लियर कट ये जो कॉल्स हैं ये प्रॉस ने सप्लाई की हैं। अब 300 पॉइंट banknifty में अगर गैप अप मिल जाए तो बढ़िया है। और banknifty की क्लोजिंग हुई है पैंतीस दो सौ एग्जैक्ट थर्टी फाइव टू हंड्रेड पे, और फ्यूचर भी कहीं इसी के आसपास है। लेकिन 300 पॉइंट का गैप अप यहाँ पे कुछ करेगा, फिर आपको 200 और तीन पाँच सौ कुछ ये लेवल, ये कोई फिर पचास एक लाख शेयर जो पचास लाख से ज़्यादा शेयर शॉर्ट हो जाएंगे, फिर ये शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर कर सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे भी फ्लैट ओपनिंग हुई तो चौंतीस आठ सौ ये लेवल है जो मुझे लग रहा है कि एक बार के लिए फिर कल दिन में दिख सकता है। उसका क्लियर कट रीज़न है कि काल में अभी भी सत्तर एक हज़ार कंट्रैक्ट खड़े हैं, पुट में एटी सिक्स थाउजेंड कंट्रैक्ट खड़े हैं, फ्लैट ओपनिंग हुई तो यहाँ पे आपको फर्दर कॉल एडिशन होती हुई नज़र आएगी। फिर कहीं ना कहीं कॉल और पुट ऑलमोस्ट बराबर हो जाएंगे। आज भी दिन भर यही रहा। जब ये बराबर हो जाएंगे फिर राइटर्स की कोशिश होगी कि इसी लेवल के आसपास मार्केट को घुमा घुमा के जो है कॉल और पुट दोनों को जीरो किया जाए। और वैसे भी कल के लो से चौंतीस दो सौ से पैंतीस तीन सौ एक हज़ार पॉइंट की अगर banknifty ने रैली ऑलरेडी दिखा दी है नीचे से जो करेक्ट हुई थी, ऐसा कोई भी बैंकिंग शेयर नहीं है जो मुझे लग रहा है कि जो प्राइवेट सेक्टर बैंक जो कल बहुत अच्छा चले और चार पाँच सौ पॉइंट banknifty को दौड़ा दे। वो सिर्फ एक ही रीज़न हो सकता है कि फर्स्ट फिफ्टीन मिनट्स में banknifty तीन सौ एक पॉइंट का गैप अप ले और सस्टेन करे। उस केस में banknifty पैंतीस सात सौ, पैंतीस आठ सौ तक जा सकती है। लेकिन मेरा व्यू जो है अभी लग रहा है कि मुझे अगर ओपन हुई तो पचास साठ पॉइंट अगर banknifty ओपन ओपन होगी, इससे ज़्यादा गैप अप मुझे लग नहीं रहा फ्रैंकली स्पीकिंग। और माइट भी हम फ्लैट ओपनिंग भी देख सकते हैं या माइनस पचास पॉइंट की ओपनिंग भी देख सकते हैं। और अगर माइनस पचास पॉइंट की ओपनिंग मिल गई तो उस केस में मैं वेट करूँगा कॉल लेने का, कहाँ पे, चौंतीस आठ सौ या नौ सौ के लेवल पे। क्योंकि अगर banknifty में खुलने में दम नहीं दिखाया तो इसका मतलब एक बार के लिए ज़रूर ये सोल्ड आउट होगी और ये पैंतीस हज़ार की कॉल जो है राइटर्स ख़राब करने की कोशिश करेंगे। जो मेरी रेंज है कल की चौंतीस आठ सौ से लेके पैंतीस पाँच सौ, पैंतीस छः सौ, ये रेंज रहेगी। मुझे सिर्फ ये देखना है कि banknifty ओपनिंग कैसे होती है, उसके बाद ही ट्रेड लूँगा। कुछ भी जो एक्शन मुझे समझ में आया मैं अपने Telegram channel marketswithsb पे ज़रूर अपडेट करने की कोशिश करूँगा। इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो मैं यही ख़त्म करने इजाज़त चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि इस एनालिसिस के बेसिस पे आपको कुछ ट्रेड लेने में सहायता मिले, आप ढेर सारा प्रॉफिट घर लेके जाओ। वीडियो करता हूँ ख़त्म। नमस्कार, जय हिंद।